हाथ तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि आप कैसे Border Security Force के जो शहीद हैं उनकी Family की Help कर सकते हैं तो देखे मैं आपको छोटा सा एक Overview बताना चाहूंगा Border Security Force जिसको की BSF भी कहा जाता है वो हमारे देश की या फिर हमारे Indian Territories की First Line of Defense होती है और ये Friends Central Armed Police Forces में से एक है और ये जो हमारी BSF Force है ये पूरे दुनिया में सबसे Largest Border को Guard करने वाली Force है तो देखे Friends ऐसा कई बार होता है कि Duty करते समय BSF के बहुत सारे जवान है शहीद हो जाते है तो उनके शहीद होने के बाद हम देशवासी हम भारत देशवासी कैसे उनकी Families की या उनके Dependents की मदद कर सकते है आज मैं इस वीडियो के माद्यम से आपको बताना चाहूंगा हाँ तो Friends अगर आपको जो हमारे सैनिक है जो Duty करते समय देश के लिए शहीद होए है उनकी मदद करनी है तो आप Friends भारतकेवीर.gov.in ये Ministry of Home Affairs Government of India भारत सरकार की Official Website है इस Website पे आके ही आपको डोनेशन करना है और Friends मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये जो वीडियो है बहुत सारे लोगों तक पहुँचे और उनको पता चल सके कि कैसे वो जो हमारे सैनिक है जो शहीद हो गए है उनकी हेल्प कर सकते हैं उनकी फैमिली की हेल्प कर सकते हैं तो Friends यहाँ पर मैं इस Website में जो Official Guidelines दी हुई है भारत सरकार के दुआरा वो मैं आपको पढ़के सुनाना चाहूँगा अभी जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तो यह Guidelines जो मैं आपको बता रहा हूँ यह भी भारत सरकार ने इस Website पर दी है इन फ्यूचर हो सकता है यह Guidelines थोड़ी Change हो जाए तो आप इस Official Website में आ जाएए और पढ़ लीजे कि उस समय Government of India क्या Guidelines दे रहा है तो देखिए Guidelines में लिखा हुआ है पहली Guidelines You can donate directly to individual's Braveheart account और may donate to the भारत के वीर Corpus Fund तो देखिए Friends अगर आपको जो हमारे Scenic है उनकी मतलब जो शहीद हो गए है उनकी अगर family की help करनी है तो आप चाहें तो इस Website के थूँ एक particular जो शहीद है उनके account में donation दे सकते है या फिए Friends आप इस Website का यूज करके भारत के वीर Corpus Fund में donation दे सकते है तो यह जो भारत के वीर Corpus Fund है यह Government of India का पूरा मतलब एक Corpus है और समय समय पे जरुवत के हिसाब से इस Corpus Fund से भारत सरकार पैसे निकालेगी और जो भी in future अगर कोई सैनिक हमारा duty करते हुए शहीद होता है तो उनके account में पैसे transfer कर देगी या donate कर देगी और मैं आपको एक और बात बताने चाहूँगा कि एक particular अगर आप सैनिक लेते हैं जो duty करते समय शहीद हुए है तो उनके account में maximum total donation जो है उसकी जो maximum limit है वो 15 लाग रुपे तो इस बात का आपको धियान रखना है दूसरी चीज यह है friends तो इंशूर मैग्सिमुम कवरेज अ कैप और 15 लाग इस इन्विशाच्ट पर ब्रेवहार्ट और डोनर वोड बी अलर्टेट इफ दी अमांट एक्सेट 15 लाग तो देखे friends जैसे मैंने आपको बताया कि भारत सरकार ने यह मतलब सेट किया है कि एक शहीद के अकाउंट में मैक्जिमुम जो कंट्रिविशन हो सकता है वो 15 लाग रुपे तक का हो सकता है तो friends अगर जैसे समझ लीजे आप डोनेट करने जब जाते हैं अगर समझ लीजे आप जो भी अमाउंट डोनेट कर रहे हैं और आपके फ़ेली भी हो सकता है बहुत सारे लोगों ने अपने जो भारत के देशवासी हैं वो लोग ने डोनेट किया होगा तो अगर समझ लीजे 15 लाख के उपर वो डोनेशन चले जाता है तो उस केस में आपको ये वेबसाइट एक मैसेज दिखा देगी कि या तो आप जो अपना डोनेशन अमाउंट है उसको थोड़ा कम कर दीजे या फिर फ्रेंड्स आप जो डोनेशन अमाउंट है मतलब उसका कुछ पार्ट है जो भी आप डोनेट कर रहे है उसका कुछ एक पार्ट किसी दूसरे शहीद सैनिक के अकाउंट में डैवर्ट कर दीजे या फिर फ्रेंड्स आपका जो डोनेशन अमाउंट है जो भी आप कर रहे हैं उसका एक पर्टिकुलर पार्ट भारत के वीर कॉर्पस फंड में आप डैवर्ड कर दीजे तो यह आपको मैसेज आ जाएगा इन केस अगर आप जिस भी सैनिक के अकाउंट में डोनेशन देना चाह रहे हैं उनके अकाउंट में अगर पंदरा लाग के ऊपर अगर अमाउंट एकसीड होता है तो यह वेबसाइट आपको अलर्ट कर देगी उसके वाद फ्रेंड्स है भारत के वीर कॉर्पस वुड बी मैनेज़ बाया कमिटी मेड ओफ इमिनेंट परसन ओफ रेप्यूट और सीनियर गवर्वर्मेंट ओफिशियल्स इन इक्वेल नंबर तो देखे फ्रेंड्स इसका मतलब यह हुआ कि भारत के वीर जो कॉर्पस फंड जो मैनेज कर रही है भारत सरकार और इस फंड को जो मैनेज कर रहे हैं लोग वो बहुत ही अच्छे और सीनियर गवर्मेंट ओफिशियल है और नामी लोग हैं तो मतलब पूरी ट्रांसपरे इसका प्रेंज कर दिखाए जाएगी और जो भी फंड उन लोग मतलब किसी भी शहीद के अकाउंट में देंगे मतलब उनके फैमिली को मतलब जरुत के हिसाब से जो देंगे तो वो जो भी मतलब फंड रिलीज होगा वो बिल्कुल बिना किसी भेदबाओ के और एकदम बि पूरा मतलब जो लोग इसको मैनेज कर रहे हैं वो बहुती सीनियर गवर्मेंट ऑफिशल है और साथ सात में वो बहुती नामी और मतलब बहुती एक्सपीरियंस लोग है तो मतलब आप जो भी यहां पर डोनेशन करेंगे उससे मतलब आपका मतलब जो अमाउंट है वो यह तो corpus fund में जाएगा या फिर direct braveheart के account में जाएगा उसका कोई भी misuse नहीं करेगा अब देखिए मैं यहां पर कुछ और चीज़े बताना चाहूंगा तो friends इसका मतलब यह है कि जो भी payment आप इस portal के through करते हैं उसका एक certificate generate होगा मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो में कि वो certificate कैसा होता है और वो certificate generate तभी होता है जब आपका जो payment gateway है वो आपके donation को clear कर देता है मतलब वो clear होके government of India के खाते में जब वो amount पहुँच जाएगा तभी है आपका certificate generate होगा और इस process को होने में 24 गंटे से 72 गंटे का समय लग सकता है अब friends मैं आपको यहाँ पर UPI के बारे में बताना चाहूंगा तो देखे certificates for contribution made through UPI जो जिसका address है भारत के वीर at the rate of SBI यह UPI ID है अब ही जब मैं वीडियो बना रहा हूँ in future हो सकता है चेंज हो जाए तो आप इस website में आके चेक कर लिजे कि UPI ID क्या है अगर यह donation देने की UPI ID किया है तो इसमें यह लिखा हुआ है कि अगर कोई UPI का use करके donate करता है तो उस case में उस particular person का जो certificate है वो कुछ समय बात generate होगा तो इस बात का आप ध्यान रखिए जिए UPI के through payment करने वाले को certificate थोड़ा time ले सकता है generation में उसके लिए friends और कुछ चीजे हैं जो मैं बताना और यह हो सकता है आपको थोड़ा मतलब काम की भी हो देखिए यहां पर आप जो भी contribute करते हैं मतलब जैसे समझ लीजी आप जो भी amount contribute करते हैं वो section 80G of income tax act के अंतरगत आपको उस पर छूट मिलेगी बोलने का मतलब यह है कि जब आप अपना income tax return भरने जाएंगे तो आप section 80 80G के अंतरगत आप छूट प्राप्त कर सकते हैं income tax से जो भी अपने यहां पर amount donate किया है और भी जानकारी मैंने इस वीडियो के description पर दिया है तो इस वीडियो का description जरू चेक करिए उसके फ्रेंड्स NRI जो non resident इंडियन है उनके लिए भी यहां पर एक दिया हुए facility NRI's holding account in Indian banks can also contribute through internet banking तो देखे friends बहुत सारे NRI ऐसे होते हैं जिनका भारती bank account में भारती bankों में account रहता है तो वो लोग भी internet banking के माध्यम से इस website पर donate कर सकते हैं और साथ साथ में friends यहां लिखा हुआ है international credit and debit card holders can also contribute with their cards तो देखे जो NRI है या फिर समाद लीजे कोई कोई और भी particular मतलब दूसरी nationality का अगर कोई person है जो जिसके पास international credit या debit card है तो वो भी अपना card यूज करके इस website पर donate कर सकता है तो friends income tax का जैसे मैं आपको बताया है कि आपको उसमें जो भी आप donate करेंगे यहाँ पर amount उस पर आपको कुछ छूट मिलेगी आपका income tax return भरते सम है तो देखें यह government of India ministry of finance income tax department का यह जो order है यह मैं अभी आपको दिखा दे रहा हूँ अभी जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तब का यह order है तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि जो भी इस portal के through donate करता है उसको छूट मिलेगी अब friends मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे आप donate करते हैं तो देखें यहाँ पर लिखा है click here to contribute इस पर आप click किजिए यहाँ पर देखें contribute to लिखा है और यहाँ brave hearts यह लिखा है brave hearts का link है इस पर आप click किजिए तो friends आप इस page पर आजाएंगे तो देखें यहाँ पर फिलाल अभी कोई भी जो भी हमारे cynic है जो श बट जैसे समझ लीजे कि कोई सैनिक duty करते समय शहीद हुए है तो उनका यहाँ पर नाम, photo और पूरी details इस page पर आपको दिख जाएगी तो मैं बताना चाहूंगा कि वो detail कुछ किस प्रकार की दिखती है तो देखें friends यहाँ पर मैंने यहाँ बहुत सारे ऐसे brave hearts हैं जो शही देश के लिए और उनकी पूरी list है बगवान इनकी आत्मा को शांति दे और इन लोगों के पास मतलब इनकी family के पास 15 लाख रुपे जो मतलब donate लोगों ने की हैं अपने देशवासियों ने इनके पास यह amount इनकी family के पास पहुँच गया है तो मैं आपको बताना चाहूंग कि इस page में जो details कुछ इस type की दिखती है जैसे यह जो अखिलेश कुमार पंडे जी हैं जो शहीद हुए है यह आसाम rifles में मतलब इनकी duty थी और देखिए जिस दिन शहीद हुए है वो तारीक दिख रही है कौन सी जगे यह शहीद हुए है duty करते समय उस जगे का नाम लिखा ह हुआ है जब वो शहीद हुए थे तो उनका मतलब उनकी age क्या थी यह यहाँ पर लिखा हुआ है native place वो कहां के थे तो यहाँ पर लिखा नहीं है बट यहाँ पर detail दी रहती है dependence मतलब इनकी family में मतलब इनके जाने के बाद इनके family में कौन-कौन लोग है तो देखिए यहाँ पर इनका एक बेटा है जैनकी उस समय उमर पांस साल थी और एक बेटी है जिनकी उस समय उमर чार साल थी और साथ साथ में brief of incident दिया हुआ है इसका मतलब यह है कि जो यह शहीद हुए थे और मतलब किस कारण से मतलब क्या हो duty करते समय क्या हुआ थे incident जिसके कारण यह शहीद हुए थे तो यह आप यह सब detail पढ़ सकते हैं और इस page में friends ऐसे मतलब जो भी मतलब शहीदों की photo या नाम या list जो भी रहेगी तो इसी type के कुछ दिखेगी और यहाँ पर देखिए friends इसी page में आपको कुछ एक donate करने का button मिल जाएगा जो अभी नहीं दिख रहा है फिलाल पर यहाँ पर donate करने का button आपको दिखेगा उस पर आप click कीजे और आप जैसी उस पर click करेंगे तो आप यह जो हमारे वीर सहीद सैनिक है इनके account में donate कर पाएंगे ताकि इनकी जो family है, dependence है उनकी आप मदद कर सकें In case friends समझ लिजे कि यहाँ पर कोई भी नाम नहीं दिख रहा है किसी भी सैनिक का और आप चाहते हैं कि आप भारत के वीर Corpus Fund में donate करना चाहते हैं तो देखें यहाँ पर contribute to में जाईए और भारत के वीर Corpus Fund है इस पर आप click कीजे तो friends आपको इस type का कुछ page मिलेगा यहाँ पर friends आपको अपना mobile number डालना है दस डिजिट का mobile number डाली है यहाँ पर इस security code को यहाँ पर type कीजे और send OTP कीजे तो यह जो mobile number आप यहाँ पर डालेंगे और जैसी send OTP करेंगे तो इस mobile number पर आपको एक one time password आयागा जिसको आपको यहाँ पर enter करना है जैसे आप enter करेंगे आप अगले page पर पहुच जाएंगे और अगले page पर जाके आपको जो भी amount donate करना है वो आप donate कर सकते हैं भारत की वीर corpus fund में या फिर फ्रेंड्स अगर आप जैसे किसी individual brave heart के account में donation करना चाते हैं तो उस case में भी यही procedure रहेगी आपको mobile number डालना है OTP डालना है जो आपके mobile number रपया है और उसके बाद आपको donate करना है और साथ में friends आपको वहाँ पर अपना email address भी डालना पड़ेगा और अपना pen card number भी डालना पड़ेगा और एक बात का धियन रखिए कि pen card number आप सही तरीके से डालिए क्योंकि आपको जो अगर जैसे समालीजी income tax में अगर section 80G के अंतर का छूट चाहिए तो आपका pen number जो है वो सही होना चाहिए तो pen number आप सही तरीके से सही सही डाल दीजी अपना तो इससे in future आपको income tax में अगर आप मतलब अपना return भरते हैं तो आपको section 80G के अंतर का छूट मिलेगी उसके लवाफ friends मैं आपको यहाँ पर कुछ चीज़े बताना चाहूँगा यहाँ पर कुछ instruction दिये हुए कि if transaction fails at any stage and money is deducted from your card account please wait and don't attend further it will succeed इसका मतलब यह है friends की कई बार ऐसा होता है कि आप जब donation करने जा रहे है credit card से debit card से या फिर net banking से और समद लीजे कि आपके account से पैसे कड़ गया है पर आपको इस browser में mobile पे या फिर laptop पे या computer पे आपको error आ गया है पर आपके account से पैसे कड़ गया है तो आप कुछ घंटे या कुछ दिन wait कीजिए क्योंकि अगर आपके account से पैसे कड़ गया है तो वो कुछ समय बाद bank automatically भारत की वीर corpus fund या फिर brave heart के account में भेज देगा नहीं तो आपको हो सकता है refund आ जाए कि आपका transaction fail हो गया था आपके account में वो आपस वो पैसे आ जाएंगे और जब आपको refund हो गया है वो पैसा तब आप फिर से यहाँ पर आके try कर सकते हैं पर एकदम error आया आपके account से पैसे कड़ गया और उसी समय आप कुछ देर के बाद फिर से try करने लगे तो हो सकता है आपके account से मतलब आपको double double पैसे कड़ जाएं तो इसलिए मैं बोलूँगा कुछ घंटे या कुछ दिन वेट कर लीजे और उसके बाद ही फिर से देखिए कि आपका account में refund आया है की नहीं या फिर आपका पैसा कटके भारत की वीर corpus fund में गया है की नहीं उसके लगा friends अब मैं का नाम दिया रहाएगा यहां मैंने नाम छुपा दिया है और साथ साथ में लिखा इस टाइप का certificate रहाएगा और साथ साथ में आपने जो भी amount यहां पर contribute किया है ministry of home affairs के पास वो value यहां पर आपको दिख जाएगी तो इस certificate को आप चाहें तो share कर सकते हैं social media में इस certificate के थूँ आप in future income tax का return भरने जाते हैं किसी chartered accountant के पास तो यह certificate दिखा के section 80G के अंतरगत आप छूट पराप्त कर सकते हैं तो friends यही है यह procedure कि आप कैसे जो हमारे वीर शहीद सैनिक है उनकी family की मदद कर सकते हैं और मैं आपसे request करूँगा कि आप इस video को share कीजिए जाता से जादा ताकि यह information लोगों तक पहुचे और हमारे जो वीर शहीद हैं उनके जाने के बाद उनकी family की उनके dependence की मदद हो सके तो friends मैं आशा करता हूँ अगर हाँ तो like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए thanks for watching